नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सतीश कुमार। दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक थोड़ा सीरियस है और देश की एकता के लिए ज़रूरी भी है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीटली देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। और इसके बाद इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और अवेयरनेस को फैलाइए। इस वीडियो को कंप्लीटली देखे बिना कुछ भी मत कीजिए, पहले इसे ध्यान से देखिए फिर इसे शेयर कीजिए। दोस्तों, मैं हमारे roaring creations private limited company के द्वारा रोरिंग इंडिया नाम से एक प्रोजेक्ट कर रहा हूँ। ये एक टूरिज्म प्रोजेक्ट है। मैं इस टूरिज्म प्रोजेक्ट के लिए कर्नाटक राज्य के बेಳಗಾವಿ जिले को गया था। बेಳगावी जिले के पांच तालुक को मैंने सक्सेसफुली इस प्रोजेक्ट के अंदर शूट किया था। उन पांच तालुक में मौजूद होने वाले सारे के सारे टूरिस्ट प्लेसेस को मैंने अच्छी तरह से शूट किया था, फोटोग्राफी किया था, उनको वेबसाइट में, ऐप में, यूट्यूब चैनल में, सोशल मीडिया में डाल के प्रमोट भी कर रहा था। मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर टूरिज्म का प्रमोट कर रहा था, लेकिन इधर मुझे एक दिक्कत फेस हो रही है। दोस्तों, ये आज का दिक्कत नहीं है, मैं इस प्रॉब्लम को दो तीन साल से रेगुलरली फेस करता आ रहा हूं। दोस्तों दोस्तों जब हम कर्नाटक को जाते हैं ना, हम इधर पुणे से सीधा कोल्हापुर जाते हैं, कोल्हापुर से सांगली मिरज जाते हैं, सांगली मिरज से कागवाड़ के थ्रू कर्नाटक में एंटर करते हैं। उधर से हमें गोकाक की तरफ जाना है तो भी अतनी सिटी लगता है और बीजापुर को जाना है तो भी अतनी सिटी लगता है। इस तरह से हम कर्नाटक में एंटर करते हैं। लेकिन अतनी सिटी में किधर भी सिटी एंटर करते वक्त सिग्नल्स नहीं है, साइन बोर्ड्स नहीं है, सीसीटीवी कैमरा नहीं है, traffic police भी नहीं है, रोड तो कहने लायक भी नहीं है, इतना खराब रोड्स है। और उधर रोज कोई भी traffic police भी नहीं रहता, कोई पूछने वाला भी नहीं रहता। इस तरह का वो एक हालत है उधर का। उसके आसपास के तालुक सिटीज भी सब अनडेवलप्ड है, उधर कोई भी सिटी डेवलपिंग सिटी नहीं है, सारे के सारे अनडेवलप्ड सिटीज है और अनडेवलप्ड गांव है। यदि आप उधर का हालात को देखना चाहते हैं तो आप एक बार बेಳगावी टू बीजापुर ट्रैवल करके देखिए, आपको पता चलता है। हार्डली 210 किलोमीटर का एक डिस्टेंस का रास्ता है, फिर भी हम इसे सात आठ घंटे ट्रैवल करते हैं। रास्ते में रास्ते से ज़्यादा खड्डे ही है और शॉर्ट रोड्स है, ट्रैफिक क्रिएट होता है। अब तो फैक्ट्रियाँ चालू हुई है और लोग सड़क पे मर रहे हैं और उस एरिया में बहुत सारे चोरीज होते हैं, मर्डर्स होते हैं, फिर भी कोई पूछने वाला नहीं है, एक भी रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर नहीं है।
इस तरह का अनडेवलप्ड एरिया है वो। जब हम कागवाड़ से बीजापुर जाने के लिए, गोकाक जाने के लिए अतनी सिटी के थ्रू एंटर करने की कोशिश करते हैं ना, अतनी पुलिस ओपनली Hafta Vasooli Dandha को शुरू करके बैठे हैं। ये आजकल की बात नहीं है दोस्तों, मैं इसे बहुत सालों से देखता आ रहा हूँ। वो क्या करते हैं ना, जननिबिड़ प्रदेश में जिधर लोग नहीं रहते हैं ना, क्राउड नहीं रहते हैं ना, उस तरह का एक जगह पकड़ते हैं, उधर ही अपने गाड़ी को साइड में लगा के एक अड्डा की तरह बना के महाराष्ट्र टूरिस्ट को पकड़ के टॉर्चर करने लगते हैं पैसों के लिए। जब मैं कागवाड़ से अतनी सिटी के द्वारा बीजापुर को जा रहा था ना, तब ये लोग मुझे रोक के परेशान किया है। साइड में अब मैं फुटेजेस दिखा रहा हूँ, वो देखिए। लोकल का कोई भी बंदा उनको नहीं डर रहा है। कुत्तों को देख के लोग गाड़ी को स्लो तो करते हैं, आगे पुलिस की वैन खड़ी है, पुलिस भी खड़े हैं, फिर भी लोकल का एक भी बंदा स्लो नहीं कर रहा है। सब ओवर स्पीड कर रहे हैं, रैश ड्राइविंग कर रहे हैं, ट्रिपल राइडिंग कर रहे हैं। एक भी बंदा हेलमेट नहीं पहना है। बहुत सारे गाड़ियों को नंबर प्लेट तक भी नहीं था, बहुत सारे गाड़ियों को इंडिकेटर नहीं था, मिरर नहीं था। इस तरह से उधर का एक माहौल था। उधर अतनी के पुलिस यानी कर्नाटक के पुलिस सिर्फ और सिर्फ एम एच पासिंग के गाड़ियों को रोक रहे थे। महाराष्ट्र पासिंग का गाड़ी दिख गए तो उन लोगों को गाड़ी रोकते हैं और बहुत परेशान करते हैं, टॉर्चर करते हैं, अब्यूजिंग वर्ड्स यूज करके हैरासमेंट करते हैं। हम उनको जितने भी समझाने की कोशिश किया तो भी वो लोग समझते नहीं हैं। हम कुछ भी उनसे रिक्वेस्ट करने के लिए गए तो भी आर्ग्यूमेंट करता है, हमको कानून सिखाता है बोल के सीधा ऊपर ही चढ़ने की कोशिश करते हैं, मारने की कोशिश करते हैं। इस तरह का एक डरावना वातावरण उधर क्रिएट हुआ है। फिर भी वहाँ के कोई ऑफिसर भी इसकी तरफ देख नहीं रहा है। पॉलिटिशियंस तो सारे के सारे केयरलेस है। इनकी कहानी इधर तक नहीं रुकती है दोस्तों। उधर फेमस टूरिस्ट स्पॉट्स बहुत सारे हैं और डिवोशनल स्पॉट्स भी है। फॉर एग्जांपल के लिए सौदत्ती यल्लम्मा है, चिंचली मायक्का है, कोकुटनूर के यल्लम्मा भी है। इन सारे टूरिस्ट प्लेसेस को और डिवोशनल प्लेसेस को आने वाले 99.99 लोग सब महाराष्ट्र के लोग ही है। Karnataka police अच्छी तरह से काम नहीं करना चाहती है, वो सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र के लोगों से हफ्ता वसूली करना चाहती है। और महिलाएं है तो भी उनको रोक के टार्चर करते हैं, उनसे पैसा मांगते हैं। और बच्चे के साथ महिला जा रही है तो भी, अकेला महिला जा रही है तो भी महाराष्ट्र की, उनके साथ भी मिसबिहेव करते हैं।
इधर पुलिस कौन है, चोर कौन है, ये भी पता नहीं चलता है, क्योंकि ये लोग क्या करते हैं कि क्राउडलेस जगह पे जाके गाड़ी रोकते हैं, अड्डा बनाते हैं, अड्डा बना के अपने बैचेस को, नेम प्लेट्स को निकाल के रखते हैं और बहुत सारे कांस्टेबल्स यूनिफॉर्म भी नहीं पहनते हैं और एसआई होने दो और कुछ भी होने दो, वो गाड़ी के पीछे छुप के बैठता है, उधर साइड में खड़ा होता है ताकि कोई उसे कैमरा में रिकॉर्ड ना कर ले। और कांस्टेबल सब बीच सड़क पे आके गाड़ी रोकने की कोशिश करते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र पासिंग के गाड़ियों को रोकते हैं और टॉर्चर करते हैं। जब मैं दो दिन पहले उधर से जा रहा था ना, तब भी मुझे इन्होंने बीच सड़क पे रोका है। दोस्तों, मेरा गाड़ी 40 के स्पीड पर जा रहा था, तब इन्होंने बीच सड़क पे बिल्लियों के तरह आके मुझे रोका है। समझिए दोस्तों, यदि मैंने ब्रेक लगाने में थोड़ी देरी की तो क्या होता है, एक पुलिस आगे आके मुझे रोकता है और एक दौड़ते हुए मेरे गाड़ी के पीछे पीछे आता है, वो यूनिफॉर्म भी नहीं पहना है, मुझे कैसे पता चलेगा? आगे वाले कांस्टेबल के नेम प्लेट्स नहीं है, बैचेस नहीं है, पीछे वाला का यूनिफॉर्म नहीं है, मुझे कैसे पता चलेगा कि ये पुलिस है? और कुछ कांस्टेबल साइड में रुकते हैं, छुपने की कोशिश करते हैं कैमरा देख के। दोस्तों, मैंने मेरे गाड़ी में डैश कैम लगाया है। इस डैश कैम के ऊपर मैंने चालीस हजार खर्च किया है और ये डैश कैम मेरे गाड़ी को 360 डिग्री में शूट करता है। अंदर क्या हो रहा है ये भी पता चलता है, बाहर क्या हो रहा है ये भी पता चलता है। इस तरह से इसमें शूटिंग होता है। इसमें रिकॉर्ड हुए फुटेजेस को मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए। ये इस तरह से गाड़ी रोकते हैं। मैंने वहाँ जाने से पहले पानी पीने के लिए गाड़ी रोका था और उस समय मैंने थोड़ा सीट बेल्ट को निकाला था और मैं जस्ट स्टार्ट करके एक हंड्रेड मीटर भी मूव नहीं हुआ हूँ और इधर से एक इधर से छुपे होते हैं और बीच सड़क पे आ जाते हैं और ऐसे आके इन्होंने मुझे पकड़ा है। मैंने उस समय सीट बेल्ट नहीं पहना था, इसे मैं ओपनली एक्सेप्ट कर रहा हूँ। मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाया है तो जो भी एक कानून के हिसाब से फाइन है ना, उस फाइन का लीगल रिसिप्ट देना चाहिए, मैं भरता हूँ, जाता हूँ। लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने मुझे ऑनलाइन में पेमेंट करने की ऑप्शन भी नहीं दिया और इनके पास लीगल चालान का फाइल भी नहीं था। इन्होंने किसी एक लोकल प्रिंटिंग पेपर से एक डम्मी रिसिप्ट लेके आए थे। जतरा में आपको देते हैं ना, आइए जतरा में दस रुपए देने के लिए और पार्किंग के लिए एक डम्मी एक होता है ना इनका, उस तरह का एक इनके पास रिसिप्ट थे। वो किसी भी तरह से लीगल नहीं थे और इनके पास कैमरा भी नहीं था, माइक भी नहीं था, ठीक से इनका नेम बैचेस भी नहीं थे। और इस तरह से ये चोरों की तरह ड्यूटी करते हैं और महाराष्ट्र के लोगों को, महाराष्ट्र के टूरिस्ट को टारगेट कर करके टॉर्चर करते हैं।
खुद इसे मैं शिकार होता आ रहा हूँ। ये आज की कहानी नहीं है, दो तीन साल से मुझे ऐसे ही हो रहा है। इनको कुछ भी पूछा तो ये धमकाने लगते हैं, हमें ही गाली देते हैं और मिसबिहेव भी करते हैं। और इसके रिगार्डिंग हम उधर के पॉलिटिशियंस को कंप्लेंट करने के लिए फ़ोन किया तो वो हमको ही गाली देते हैं। महाराष्ट्र के पुलिस भी ऐसे करते हैं, चलो ऐसे बोलते हैं। इधर महाराष्ट्र का पुलिस क्या करते हैं, कर्नाटक का पुलिस क्या करते हैं, ये बात नहीं है। जब हमें कुछ भी गलत होता है, सिग्नल पास होता है, तो हम पूना मुंबई में दो हज़ार का पाँच हज़ार का भी फाइन बैठता है, लेकिन वो आरटीओ ऐप में दिखाता है, हमको मैसेज आता है तुम्हारी गाड़ी के ऊपर इतना फाइन हुआ है, भरो और जाओ। ऑनलाइन में भी भरने का ऑप्शन होता है, ऑफलाइन में भी भरने का ऑप्शन होता है। हमारे पास पैसा नहीं है तो भरने के लिए टाइम भी रहता है। जब तक हम नहीं भरते हैं ना, तब तक हमारे रिकॉर्ड्स में वो दिखाते रखता है इस गाड़ी के ऊपर इतने चालान से इतना पैसा फाइन के रूप में भरना है। लेकिन इनका क्या कहानी है, इनके सिटी में किधर भी कुछ भी नहीं है, स्पेशलिटीज़ नहीं है, रोड भी अच्छा नहीं है, और ये जो आ रहे हैं ना उनके बैचेस नहीं है। हमको कैसे पता चलेगा ये चोर है क्या पुलिस है? और इस तरह से ये लोग कर रहे हैं। मेरे सिर्फ मेरे साथ नहीं कर रहे हैं, सारे के सारे महाराष्ट्र टूरिस्ट को टारगेट करके कर रहे हैं और वुमेन्स को भी नहीं छोड़ रहे हैं। इतना बुरी तरीके से उधर काम हो रहा है। और इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत बार वहाँ के हायर ऑफिसर्स को भी चिट्ठी लिखा है, टूरिस्ट ऑफिसर को भी चिट्ठी लिखा है। वो ऑफिसर्स जिंदा है क्या नहीं पता नहीं मुझे तो, क्योंकि मुझे एक बार भी रिप्लाई नहीं आया है दोस्तों। इस तरह से ये लोग किया है और मुझे लगभग एक घंटों से ज़्यादा टाइम वहाँ खड़े धूप में खड़ा किया है। उस दिन मुझे बीजापुर को जाना था, वहाँ के लोकल अथॉरिटियों को मिल के शूटिंग के लिए परमिशन मांगना था और बाकी जगह पे मुझे शूटिंग के लिए परमिशन भी मिला था और उधर जाके वहाँ के स्पेशलिटी क्या है देखना था, थोड़ा रिसर्च करना था, इसलिए हम टीम बना के जा रहे थे। मुझसे भी पहले हमारा आगे एक गाड़ी गया था, उनके साथ भी लोग ऐसा ही किया है और पीछे एक गाड़ी आया लेट से, उनके साथ भी लोग ऐसा ही बर्ताव किया है। उस दिन मैं बीजापुर को इसी काम के लिए जा रहा था, इन्होंने बीच सड़क पे रोका, एक घंटे से भी ज़्यादा धूप में खड़ा किया। उस दिन मैं अच्छी तरह से खाना भी नहीं खाया था, पानी भी नहीं पिया था, पानी पीने के लिए उधर रोका था, इतने में इतना बवाल हो गया। ये मेरे साथ ये पहली बार नहीं हो रहा है, वो सब वहाँ के लोकल लोगों को ये प्रैक्टिस की तरह हो चुका है। दो तीन साल से मैं इसे देखता आ रहा हूँ दोस्तों, और ये लोग ऐसे ही कर रहे हैं। जो पुलिस ऑफिसर मुझे पकड़ के उधर खड़ा किया था ना, वो खुद उनके नाम को दीपक एम बता रहा था और मुझे तो उनका बैच सही से दिख नहीं रहा था क्योंकि वो छुपा रहे थे बार बार, और उनके कांस्टेबल तो उनको गिरीश कह रहे थे और दो कांस्टेबल तो बैचेस को ही नहीं पहने थे जिन्होंने मुझे रोका था, और मेरे गाड़ी के पीछे जो एक भागते भागते आ रहा था ना, वो तो यूनिफॉर्म ही नहीं पहना था। इस तरह से हुआ है दोस्तों। ऐसे ये Karnataka police करने से क्या हो रहा है कि टूरिस्ट को भी प्रॉब्लम हो रहा है, Karnataka Maharashtra का एक हेल्दी रिलेशनशिप बिगड़ रहा है। लोकल लोग तो बहुत इनोसेंट है दोस्तों। कर्नाटक के बेटियों को महाराष्ट्र में शादी करके देते हैं, महाराष्ट्र के बेटियों को कर्नाटक में शादी करके देते हैं। इतना उधर अच्छा खासा रिश्ता है, एक हेल्दी रिलेशनशिप है। ऐसे एक दो तीन पुलिस ऑफिसर करने से पूरा पुलिस डिपार्टमेंट का नाम बदनाम होता है। Karnataka police बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं। जब मैं बेलगावी सिटी में रहता हूँ ना, तब मुझे किसी भी तरह का दिक्कत नहीं होता है। वो लोग ऐसे नहीं करते हैं, वो लोग स्ट्रिक्टली कानून के हिसाब से अपने काम निभाते हैं, ड्यूटी निभाते हैं। मैं उनको सैल्यूट करता हूँ, सपोर्ट करता हूँ और उनको रिस्पेक्ट भी देता हूँ। लेकिन वो एक सिटी छोड़ के बाकी बॉर्डर एरियाज पर, चिक्कोड़ी हो, कागवाड़ हो, स्पेशली अतनी हो, इधर सब ऐसा Open Hafta Vasooli Dandha चलता है। और ये लोग traffic police नहीं है दोस्तों, ये लोग सब सिविल पुलिस है। सिविल पुलिस होने के बावजूद भी ये अपना बैचेस निकाल के बिना यूनिफॉर्म पहन के traffic police का काम करने के लिए आते हैं। गाड़ी को रोकना, लाइसेंस मांगना, डॉक्यूमेंट्स को चेक करना, ये सब किसका काम है? traffic police का काम है। लेकिन ये लोग उधर traffic police है या नहीं पता नहीं, लेकिन हमेशा ये सिविल पुलिस ही ये धंधा करते हैं, Hafta Vasooli Dandha करते हैं। और गाड़ी से हमें नीचे, नीचे उतरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये लोग हमें गाली देते हुए घसीट के लेके जाने जैसे गाड़ी से उतरवाते हैं। गाड़ी में महिला भी होते हैं, बच्चे भी होते हैं, उनको कैसा लगता है? किसी एक अनजान जगह पे, उधर ज़्यादा क्राउड भी नहीं है, ज़्यादा लोग भी नहीं है, ऐसे एक डेंजरस जगह पे महाराष्ट्र के लोगों को, टूरिस्ट को ऐसा रोक के और ये लोग ऐसे करते हैं। वहाँ के लोकल लोग सारे नियमों को तोड़ते हैं और राजा रोज से राजा की तरह, बॉस की तरह जाते हैं, और हम बेचारे लोग उधर एक एक घंटे, दो दो घंटे ऐसे टॉर्चर को सहन करते हैं। ये लोग ऐसे करने से ये बात फैल जाती है, Karnataka police ऐसे कर रहे हैं, ये बात महाराष्ट्र पुलिस तक पहुंचती है और इससे इंस्पायर होके महाराष्ट्र पुलिस भी इस तरह से करने लगती है। कर्नाटक के पुलिस हमारे लोगों को ऐसे टॉर्चर करते हैं तो हमको क्या, हम भी करेंगे, ऐसे बैड इन्फ्लुएंस होके ये भी लोग ये भी काम करने लगते हैं। और दोनों राज्यों में गुंडा लोग है, गुंडा संगठन है, वो इसे कन्नड़ा Maharashtra कंट्रोवर्सी में बदल देते हैं। पॉलिटिशियंस आके इसका फायदा उठाते हैं, मीडिया लोग अपने व्यूज के लिए इसे स्प्रेड करते हैं। इसमें किसी बड़े लोगों का, मीडिया वालों का नुकसान नहीं होता है, हम जैसे आम आदमियों को नुकसान होता है, क्योंकि हमारे रिश्तेदार Karnataka Maharashtra में होते हैं। मेरे रिश्तेदार भी बेलगावी सिटी में है। मेरा ग्रेजुएशन भी बेलगावी का एक फेमस इंस्टीट्यूशन में हुआ है और मुझे कन्नड़ा भी आता है। मुझे साउथ इंडियन के सारे लैंग्वेजेस आते हैं। मैं कश्मीर टू कन्याकुमारी तक ट्रैवल कर चुका हूँ मेरे बिजनेस के लिए, स्टार्टअप के लिए।
और मैं कन्नड़ा लैंग्वेज को, कन्नड़ा यूट्यूब इंडस्ट्री को और कन्नड़ा लिटरेचर को कंट्रीब्यूट कर रखा है। मेरा एक कन्नड़ा Youtube Channel भी है, उसमें लगभग डेढ़ लाख के नज़दीक सब्सक्राइबर्स है। जब लॉकडाउन था ना, मैं कन्नड़ा के लोगों को, स्टूडेंट्स को फ्री में पढ़ाया हूँ, उनके लिए यूट्यूब वीडियोस बनाया हूँ। और S के Kannada dot com नाम से मेरा वेबसाइट है, मैं, मैं कन्नड़ा लिटरेचर को भी कंट्रीब्यूट किया हूँ। मेरे कन्नड़ा में भी बुक्स है, मराठी में बुक्स है, हिंदी में भी बुक्स है, इंग्लिश में भी बुक्स है। और मैं इतना सब करने के बावजूद भी ये लोग मेरे साथ ऐसे बुरा बर्ताव करते हैं। दोस्तों, मेरा आदर्श श्री ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले है। ये लोग हमारे कास्ट के हैं, इसलिए मेरा इंस्पिरेशन नहीं है दोस्तों, इसे मैं इधर ही क्लियर कर देता हूँ। जैसे एक ज्योतिबा फुले जी का मेंटालिटी था ना, उस तरह से मैं सोचता हूँ। उनके आदर्श तत्व मेरे ऊपर बहुत प्रभाव कर चुके हैं। मैं उनको बहुत मानता हूँ, उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करता हूँ। मैं किसी भी जात को, धर्म को ऐसे डिस्क्रिमिनेट नहीं करता हूँ। Karnataka Maharashtra डिस्क्रिमिनेट नहीं करता हूँ। ऐसे मुझे करना ही था तो क्यों मैं कन्नड़ा लिटरेचर को इतना कंट्रीब्यूशन देता था, क्यों मैं इस प्रोजेक्ट को कर्नाटक में ही शुरू करता था? सोचिए ना। मैं वहाँ के लोगों के भलाई के बारे में सोच रहा हूँ, दोनों लोगों को भी कंट्रीब्यूट करने की सोच रहा हूँ, देश के इकोनॉमी के लिए कंट्रीब्यूट करने के लिए मर रहा हूँ, फिर भी ये लोग मेरे साथ ऐसे किए हैं। मैं तो हर स्टेट का रिस्पेक्ट करता हूँ, इसलिए मैंने हर स्टेट को कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ। इसलिए मुझे, मुझे साउथ इंडियन के सारे लैंग्वेजेस आते हैं, मैं हर स्टेट को, हर लैंग्वेज को कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ। फिर भी Karnataka police के कुछ नॉनसेंस ऑफिसर ऐसे करने से Karnataka Maharashtra का रिश्ता बिगड़ जाता है, लोगों के मन में एक तरह का बैड फीलिंग आता है, बहुत सारे लोगों को डिस्टर्ब होता है और देश में नॉनसेंस फैलाता है। सब लोग ऐसे ही करते गए तो देश की एकता, अखंडता को धक्का आ सकता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों मैं आपको हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं दोस्तों, मेरे साथ Karnataka police ने ऐसे बर्ताव किया था। मैं उधर ही स्पॉट पे कर्नाटक के उधर वहाँ के एमएलए के पीए को, एमपी के पीए को और उनके ही पुलिस डिपार्टमेंट को कॉल किया था, लेकिन कोई भी पॉजिटिवली रिस्पॉन्स नहीं किया। और मैं डेढ़ घंटे उनके साथ आर्ग्यूमेंट करके ऐसे तैसे करके मैं वहाँ से आ गया। और वो लोग मुझे छोड़ते वक्त मेरे गाड़ी का नंबर प्लेट का फ़ोटो लेके और मेरे फ़ोन नंबर को लिख के, नाम को लिख के, तू कैसे कर्नाटक से बाहर जाता हूँ देखता हूँ, और तुम्हारे गाड़ियाँ कैसे बाहर जाते हैं देखता हूँ, टीम मेंबर्स कैसे बाहर जाती है देखता हूँ, ऐसे सब धमकाया। और धमकाने के बाद मैं तेरे गाड़ी को सीज करता हूँ, तेरा लाइफ को बर्बाद करता हूँ, वो करता हूँ, ये करता हूँ, ऐसी सब बहुत सारे बातों को उन्होंने किया और धमकाया।
इसलिए मैं क्या किया कि सेफ्टी के लिए कन्नड़ा लैंग्वेज में वीडियो बनाया, मेरे साथ क्या हुआ था इसे समझाया। Karnataka Police ऐसे बैड बिहेवियर करने से देश के एकता में क्या एक अफेक्ट होता है, इसमें इसको भी मैं कन्नड़ा में समझाया। और ये लोग धमकाने लगे हैं मुझे। अब दो दिन में 300-400 के ऊपर धमकी भरे कॉल आ रहे हैं, गाली आ रहे हैं। कुछ लोग मुझे सीधा कॉल करके पुणे में तो हमारा घर किधर है बताओ, वो किधर है बताओ, ऐसे धमका रहे हैं। दोस्तों मैं मेरे सेफ्टी के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ और मैं मेरे राइट्स को लड़ रहा हूँ। दोस्तों यदि हम लोग हमारे राइट्स के लिए खड़ा नहीं होते हैं तो, लड़ते नहीं हैं तो क्या फ़ायदा है दोस्तों एक स्वतंत्र देश में रहने का। हम हमारे आंखों के सामने ऐसे डिस्क्रिमिनेशन को, ऐसे हैरासमेंट को फेस करना होता है तो क्या फ़ायदा है स्वतंत्र देश का। इसलिए दोस्तों मैं कंट्री का इज्जत करता हूँ, मुझे हमारा देश बहुत प्यारा है। मुझे तो दोस्तों हमारे देश के ऊपर बहुत प्यार है और गर्व भी है। और हमारे देश के संविधान के ऊपर और ज्योतिबा फुले जी के ऊपर और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी के ऊपर और सब लोगों के ऊपर भरोसा है। इसलिए दोस्तों मैं एविडेंस के लिए और मेरे सेफ्टी के लिए मुझे उस समय जितने भी प्रूफ्स मिले थे ना, उनको प्रोड्यूस करते हुए इस वीडियो को बना रहा हूँ, मेरे सेफ्टी के लिए बना रहा हूँ। और मैं इस वीडियो को हमारे ऑनरेबल जजेस को और कोर्ट को एक एविडेंस के रूप में पेश कर रहा हूँ। यदि जैसे इन्होंने धमकाया है और अभी भी धमका रहे हैं ना, उस तरह से कुछ भी करते हैं तो मुझे, मेरे फैमिली को, मेरे टीम मेंबर्स को और मेरे स्टूडेंट्स को यदि कुछ भी होता है तो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है तो इसके लिए Karnataka Police और कर्नाटक के पॉलिटिशियंस ही जिम्मेदार है। मैं इसे एक एविडेंस के तौर पर ऑनरेबल कोर्ट के सामने पेश कर रहा हूँ। मेरा तबीयत भी खराब है और मैं दो दिन से किधर भी नहीं गया हूँ। हमारे घर पे सब परेशान है, फ्रस्ट्रेटेड है। हमारे टीम मेंबर्स के मन में भी आ, शांति नहीं है और मैं भी थोड़ा अच्छा फील नहीं कर रहा हूँ क्योंकि लोग इस तरह से कर रहे हैं। मैं सेफ्टी के लिए उसे बनाया था, वो लोग बात को समझने के बजाय और मुझे सपोर्ट करने के बजाय और मैटर जो है उसे फाइनली सॉल्व करने के बजाय फिर मेरे ऊपर ही अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए मैं मेरे सेफ्टी के लिए ये वीडियो को बना रहा हूँ और इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहता हूँ। दोस्तों कर्नाटक के बॉर्डर एरिया के सारे एमएलएज को, एमपीज को और हायर ऑफिसर को और पुलिस ऑफिसर को और इधर के बॉर्डर एरियाज के एमएलए, एमपी और पुलिस ऑफिसर को एक कॉमन मीटिंग में बुला के एक फ्रेंडशिप करवाया तो ये प्रॉब्लम दोस्तों हमेशा के लिए एक मिनट में खत्म हो जाता है, लेकिन इस मुद्दे को, इस प्रॉब्लम को जिंदा रख के पॉलिटिशियंस वोट कमाना चाहते हैं और अपना राजनीति करना चाहते हैं और पुलिस लोगों को टॉर्चर करके, हफ्ता वसूली करके लूटना चाहते हैं। इसलिए ये लोग इस प्रॉब्लम को जिंदा रख रहे हैं और इसे बढ़ा रहे हैं। प्रॉब्लम तो हम जैसे आम लोगों को हो रहा है, महाराष्ट्र के लोगों को भी हो रहा है, कर्नाटक के लोगों को भी हो रहा है। बड़े लोग तो अपने इन्फ्लुएंस लगा के छूट जाते हैं, लेकिन गरीब लोग कैसे जा सकते हैं? बॉर्डर एरियाज में बहुत इनोसेंट लोग हैं दोस्तों, कर्नाटक में भी और महाराष्ट्र में भी, और दोनों राज्य के लोग बहुत अच्छे हैं, काइंड है, क्लेवर है, क्यूट है और एजुकेटेड है, वो समझदार है। इसलिए तो ना उनके बीच में एक हेल्दी रिलेशनशिप है। कोई अपने दुश्मन को घर में बेटियों को देता है क्या? नहीं है ना। फिर भी ये लोग महाराष्ट्र में अपने बेटियों को दे रहे हैं, महाराष्ट्र के लोग कर्नाटक में अपने बेटियों को दे रहे हैं, तो कितना एक अच्छा रिलेशनशिप है समझिए दोस्तों। फिर भी Karnataka police के द्वारा और पॉलिटिशियंस के द्वारा करने वाले ये गंदी हरकतों से दोनों स्टेट का नाम खराब होता है, माहौल खराब होता है। हम जैसे ऑर्डिनरी लोगों को, बिजनेसमैन को और सोशल रिफॉर्मर को बहुत प्रॉब्लम होता है दोस्तों। दोस्तों मैं तो इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहता हूं। इस प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए आपका साथ बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिए, जितना हो सकता है उतना इस मुद्दे के ऊपर, इस प्रॉब्लम के ऊपर अवेयरनेस को क्रिएट कीजिए। हम पब्लिक के तरफ से दोनों राज्यों के बीच फ्रेंडशिप करवाएंगे और सब लोगों के कल्याण के लिए, शांति के लिए और टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, दोनों राज्यों के लोगों के लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के लिए कोशिश करेंगे। इस प्रॉब्लम को तो मैं ख़त्म करके ही रहूँगा दोस्तों, चाहे कुछ भी हो, मैं इसे इधर नहीं छोड़ूंगा, मैं इसे तो ख़त्म करके ही रहूँगा। बस आपका साथ चाहिए दोस्तों। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिए, ट्विटर पे ट्रेंड करवाइए, यूट्यूब में मैं इस वीडियो को नॉन कॉपीराइटेड तरीके से अपलोड कर रहा हूँ, सीसी लाइसेंस दे रहा हूँ। इसे आप एज इट इज़ डाउनलोड कीजिए, किधर अपलोड करना चाहते हैं ना उधर अपलोड कीजिए। बस मुझे ये मुद्दा, ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व होना चाहिए और अपने लोगों को न्याय मिलना चाहिए। मेरा इंटेंशन बस इतना ही है। Jai Hind, Vande Mataram and thanks all.